नमस्कार दोस्तों, Take Electronics चैनल के और एक वीडियो में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा High Quality का SMD LED MCPCB और लो क्वालिटी का SMD LED MCPCB को कैसे पहचानना है। देख के नहीं, टेस्टिंग के साथ आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो अगर इस तरह से अगर टेस्टिंग करके चेक करोगे तो आपको 100% पता चल जाएगा कौन सा High Quality का है और कौन सा लो क्वालिटी का है। तो आपको किसी भी दुकानदार उल्लू नहीं बनाया पाएगा और किसी भी जो मैन्युफैक्चरर है आपको फॉस्फोरस एलईडी या एडिसन एलईडी इस तरह का नाम लेके आपको ठग नहीं पाएगा। तो चलिए आज का इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। तो सबसे पहले देखिए मेरे हाथ में दो दो MCPCB है, दोनों ही 9 वाट का है और देख सकते हो दोनों ही सिस्का ब्रांड का है, यहाँ पर लिखा हुआ है। मुझे नहीं पता दोनों में कितना सच्चाई है कि असली ब्रांड का ये सिस्का एलईडी है कि नहीं, तो आपको टेस्टिंग के साथ चेक करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हो थोड़ा सा साइज में अंतर है, इसका जो बनावट है ये चौकोर है, ये थोड़ा सा लंबा है तो छोटा भी है। तो ऐसे आपको देख के पता नहीं चल पा रहा है कि जो SMD LED से कौन सा अच्छा है। जो पुराने व्यूअर्स है इस चैनल का वो लोग तो जानते हैं, लेकिन आप लोग नहीं जानते हो तो आपको मैं चेक करके दिखाता हूँ, ठीक है। कैसे चेक करना है बहुत ही आसान है दोस्तों, इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखें। अगर इस चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए टेस्टिंग स्टार्ट करता हूँ मैं। तो सबसे पहले आपको एक पुराना एलईडी बल्ब ले लेना है 9 वाट का, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर मैं 9 वाट का ही MCPCB को लिया हूँ चेक करने के लिए। तो किसी भी ब्रांड का 9 वाट का जो एलईडी बल्ब हो, HPF driver वाला, ठीक है, उसको ले लीजिए। तो और एक जानकारी ले लीजिए पहले, 9 वाट का जो एलईडी बल्ब होता है उसमें जो आउटपुट वोल्टेज आता है वो लगभग 100 वोल्टेज आता है, लेकिन वो ड्रॉप हो जाता है एलईडी के हिसाब से। एलईडी हमारा यहाँ पर 9 वोल्ट का नौ नौ SMD LED है, उस हिसाब से 81 वोल्ट आके रुक जाना चाहिए, ठीक है। क्यों रुक जाना चाहिए? यहाँ पर हमारा 100 मिली एम्पियर आ रहा है, आउटपुट जो आ रहा है वो 100 मिली एम्पियर एक्यूरेट आ रहा है, क्योंकि ये HPF driver वाला सर्किट है इसके अंदर, ठीक है। इसमें से 100 मिली एम्पियर आएगा। तो सबसे पहले आपको मैं चेक करके दिखाता हूँ। देखिए ये जो 9 वाट का MCPCB है, पहले इसको मैं लगाता हूँ यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद आपको मैं बताता हूँ, जल्दी से मैं लगा लेता हूँ यहाँ पर, यहाँ पर लगा लेता हूँ, बिठा लेता हूँ और plus two plus minus two minus लगा लेता हूँ। वीडियो को आप पूरा देखिए, अगर पूरा नहीं देखोगे तो आपको पता नहीं चल पाएगा, तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ पूरा देखिए, उसके बाद ही कुछ बोलिए, ठीक है।
High quality का MCPCB को आपको पहचान करना सिखाऊँगा। देख के नहीं, आप बोलोगे MCPCB का थिकनेस देख के मैं पता कर लूँगा, ऐसा नहीं है दोस्तों। MCPCB का जो थिकनेस है वो भी अगर पतला भी है ना, फिर भी आपको पता नहीं चल पाएगा कि असली है या नकली है। नकली मतलब यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ High quality का ही है या लो क्वालिटी का है, ये बता रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लगा दूंगा positive to positive, negative to negative. उसके बाद आपको मैं चेक करके दिखाता हूँ मल्टीमीटर से। तो देखिए इस MCPCB को मैं जो एलईडी बल्ब है उसके साथ लगा दिया, positive positive, negative to negative, ठीक है। तो पहले आपको मैं क्या बताया अभी बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर जो SMD LED हैं वो एक एक SMD 9 volt का है और यहाँ पर 9 SMD LED है। तो उस हिसाब से कितना वोल्ट बनता है, क्योंकि यहाँ पर सभी सीरीज में लगा हुआ है, उस हिसाब से हमारा यहाँ पर 81 वोल्ट का MCPCB बन जाता है। तो यहाँ पर हमें 81 वोल्ट देना पड़ेगा, उसके बाद ही जो एलईडी है वो ब्राइट जलेगा। लेकिन लेकिन ये चीज़ आप ध्यान रखिए, हमारा जो ड्राइवर है वो 100 मिली एम्पियर आउटपुट देता है। 100 मिली एम्पियर आप किसको बोलोगे? एक एम्पियर को अगर 10 से डिवाइडेड करोगे तो उसमें से अगर एक भाग बच जाता है उसको 100 मिली एम्पियर बोला जाता है। तो यहाँ पर 100 मिली एम्पियर आता है, लेकिन हमारा जो High quality का SMD LED है ना, वो भी 100 मिली एम्पियर का ही होना चाहिए। तो अगर 100 मिली एम्पियर का नहीं होगा तो यहाँ पर 81 वोल्ट का MCPCB है, लेकिन एम्पियर ज़्यादा आने के वजह से जो वोल्टेज है वो ओवर हो जाएगा, मतलब 81 वोल्ट से ज़्यादा हो जाएगा अगर लो क्वालिटी का SMD होगा तो। ठीक है, आप लोग समझ गए होंगे। तो यहाँ पर हमें 81 वोल्ट ही मिलना चाहिए इसको बिजली में लगाने के बाद, ठीक है। अगर ज़्यादा मिलता है तो लो क्वालिटी का SMD LED है, लो एम्पियर का है, ठीक है, जो कि जल्दी ख़राब हो जाएगा ओवर करंट के वजह से। जो High quality का SMD LED होता है वो 100 मिली एम्पियर का ही होता है, जिस वजह से हमारा वोल्टेज 81 वोल्ट पे आके रुक जाएगा। लेकिन अगर ज़्यादा आ जाता है तो लो क्वालिटी का है, लो एम्पियर का है, ठीक है। तो चलिए चेक करके दिखाता हूँ मैं आपको। पहले मैं बिजली में लगाकर आपको चेक करके दिखा देता हूँ।
देखिए जल रहा है। इस तरह से आपको पता नहीं चलेगा, ब्राइटनेस देख के आप पता नहीं कर पाओगे। दोनों का जो ब्राइटनेस है सेम है, आप आंखों से देख के बिल्कुल बता नहीं सकते हो। अगर आपके पास टेस्टिंग इक्विपमेंट नहीं है तो आंखों से बिल्कुल पता नहीं चलेगा। बहुत ही ब्राइट जलता है, ये भी बहुत ही ब्राइट जलता है, लेकिन आप मैं चेक करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर रखता हूँ मैं मल्टीमीटर को, मैं 200 वोल्ट डीसी पे सेट करता हूँ। देखिए डीसी पे सेट कर दिया 200 वोल्ट। तो मैं क्या बताया पहले आपको, यहाँ पर 81 वोल्ट आके रुक जाना चाहिए। अगर ज़्यादा आता है तो ये डुप्लीकेट है, मतलब लो क्वालिटी का है, ठीक है। तो मैं दोबारा बिजली में लगाता हूँ और वोल्टेज को चेक करता हूँ, और आप मल्टीमीटर में देखना। थोड़ा सा मैं पहले मल्टीमीटर को पकड़ लेता हूँ और आप वोल्टेज देखना यहाँ पर, ठीक है। 81 वोल्ट आके रुक जाना चाहिए। अगर ज़्यादा आता है तो हमारा जो MCPCB है वो लो क्वालिटी का है। तो यहाँ पर मैं संभाल के लगाता हूँ, सॉरी गाइस, अरे यार पहले मैं लगा लेता हूँ। जी हाँ, देखिए वोल्टेज अभी कम है क्योंकि खुला हुआ है और कैपेसिटर चार्ज है थोड़ा सा। तो अभी मैं बिजली में लगाता हूँ और अब वोल्टेज देखना। देखिए दोस्तों 88 वोल्ट हो रहा है मल्टीमीटर में। इसका मतलब हमारा जो SMD LED से है वो लो क्वालिटी का है और 100 मिली एम्पियर देने के बाद ये ओवर वोल्टेज पे चला जा रहा है, ठीक है, ओवर वोल्टेज हो रहा है। SMD LED over voltage चले जा रहा है क्योंकि यहाँ पर 81 वोल्ट पे आके रुक जाना चाहिए था 100 मिली एम्पियर पे। तो चलिए एक बार मैं चेक करके भी दिखा देता हूँ इस ड्राइवर से कितना मिली एम्पियर करंट आ रहा है, ठीक है। तो एक वायर को हम डिस्कनेक्ट करेंगे यहाँ पर से, किसी भी एक वायर को डिस्कनेक्ट करेंगे। यहाँ पर मैं पॉजिटिव को डिस्कनेक्ट कर लेता हूँ करंट को चेक करने के लिए। तो उसके बाद मैं मल्टीमीटर को सेट करूँगा 200 मिली एम्पियर पे, 200 मिली एम्पियर पे सेट कर दिया, ठीक है, डीसी पे। तो उसके बाद एक वायर को मैं यहाँ पर लगाऊंगा, आउटपुट आ रहा है। दूसरा वायर को मैं यहाँ पर लगाऊंगा तो हमें करंट शो करेगा।
तो आप देखना कितना करंट आ रहा है। देखिए दोस्तों, हंड्रेड एक सौ नौ मिली एम्पियर आ रहा है। ठीक है, लगभग एक सौ एम्पियर मिली एम्पियर के आसपास ही है, एक सौ नौ मिली एम्पियर। तो ये जो ड्राइवर सर्किट है ठीक ही दे रहा है आउटपुट करंट, लेकिन हमारा जो MCPCB है लो क्वालिटी के होने की वजह से ओवर वोल्टेज पे चला जा रहा है, जिस वजह से हमारा जो MCPCB है जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो अगर इस तरह से चेक करके अगर MCPCB खरीदते हो तो आपका जो MCPCB है आपको पता चल जाएगा कि लो क्वालिटी का है या हाई क्वालिटी का है। ठीक है, ये तो लो क्वालिटी का निकला। ठीक है, चलिए इस बार जो दूसरा MCPCB है इसको लगा के आप लोगों को चेक करके दिखाता हूँ सेम तरीके से। तो यहाँ पर से डिस्कनेक्ट कर लेता हूँ। ये तरीका शायद आप लोगों को नहीं पता है, तो इस वीडियो को आप शेयर करना ना भूलें अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि ये मेरा पर्सनल तरीका है चेक करने का, जो कि मैं पहली बार आज दिखा रहा हूँ। ठीक है, शायद एक वीडियो में बताया था बहुत पहले, तो आज पूरा फुल टेस्टिंग के साथ आप लोगों को बता रहा हूँ। ठीक है, जो दूसरा MCPCB है हाई क्वालिटी का, हमारा हाई क्वालिटी का है, इसका सबूत मैं आप लोगों को अभी दिखाता हूँ। पहले सोल्डर करके आपको दिखाता हूँ वोल्टेज चेक करके। ठीक है, तो सेम हमारा ड्राइवर सर्किट है, लेकिन MCPCB हम यहाँ पर चेंज कर रहे हैं सिर्फ। ठीक है, पहले सेम तरीकों से इसका वोल्टेज चेक करूँगा, उसके बाद एम्पियर, क्योंकि यहाँ पर ड्राइवर सेम है तो एम्पियर तो सेम ही देगा, लेकिन अगर वोल्टेज ओवर वोल्टेज चला जाता है या सही रहेगा आप लोगों को दिखाई देगा अभी। देखिए इस MCPCB पे लगा दिया और आप लोगों को पहले जला के दिखा देता हूँ। ब्राइटनेस देखिए, ब्राइटनेस सेम है, आप लोगों को पता नहीं चलेगा, सेम जल रहा है। ठीक है, लेकिन आप लोगों को अभी टेस्ट करके दिखाता हूँ। पहले वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ। 200 वोल्ट पे सेट कर लिया डीसी, देख सकते हो। ओके, उसके बाद मैं दोबारा यहाँ पर लगाता हूँ नेगेटिव पॉजिटिव।
और वोल्टेज चेक करता हूँ। अब मल्टीमीटर में देखना, देखिए दोस्तों मल्टीमीटर में दे आप वोल्टेज देखिए 81 वोल्ट पे आके रुक गया है। इसका मतलब यहाँ पर जो SMD LED है वो 100% 100 मिली एम्पियर का ही है। तो जिस वजह से 100 मिली एम्पियर का जो ड्राइवर है वो 100 मिली एम्पियर ही दे रहा है और SMD LED भी 100 मिली एम्पियर का है। तो इस तरह से अगर चेक करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये High Quality का MCPCB है। ठीक है, देख सकते हो इस तरह से चेक करना है। और करंट भी सेम है, आप लोगों को तो पहले दिखा दिया कि 100 मिली एम्पियर ही आ रहा है। तो देख सकते हो अभी वोल्टेज 81 वोल्ट पे आके रुक गया है। लेकिन जो दूसरा MCPCB में लगाया था इससे पहले उसमें 88 वोल्ट जा रहा था, इसमें 88 वोल्ट जा रहा था, लेकिन इसमें 81 वोल्ट आपके रुक गया है। तो ये लो क्वालिटी का है और यहाँ पर जो मैं लगाया अब ये High Quality का है। इस तरह से आपको घर पे चेक कर लेना है, उसके बाद ही दुकान से ख़रीदना है, नहीं तो आप लोगों को दुकानदार उल्लू बनाएगा और बोलेगा ये एडिसन का है, ये फास्फोरस एलईडी है। इस तरह से बहुत सारा वो लोग का, उन लोगों का तरीका होता है ठगने का। ठीक है, तो इस तरह से आपको चेक करना है। ये मेरा पर्सनल तरीका है, बहुत सालों का एक्सपीरियंस से मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एलईडी बल्ब रिपेयरिंग का वीडियोस देखने के लिए और बहुत सारा जो Electronics कंपोनेंट का जानकारी है उसको हासिल करने के लिए। मैं 100% रियल चीज़ को बताता हूँ, कोई भी झूठ नहीं बोलता। ठीक है, तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.